हाई गाईज, वेल्कम बैक तो माई चैनल, दोस्तों सर्दियों में अगर आपकी स्किन भी बहुत जादा ड्राइ रहती है, फ्लेकीनेस हो जाते हैं, बहुत सारे ऐसे इशुज हो जाते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है, या मैं कोई लोशुन या कोई पसंद आए, तो लाइक जरूर करिएगा, शेर करिएगा जादा से जादा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर लीजे, चलिए स्टार्ट, दोस्तों हमें लेना है एक छोटा चमच, बदाम का तेल यानि की आमंड ओल, आदा चमच हम लेंगे और थोड़ा साइस में डालेंगे यानि कुछ ड्रॉप्स डालेंगे रोज वाटर की गुलाब जल की इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे अब इसे हम फेस पे अपने लगाएंगे इसे आप वीक में एक से दो बार कर सकते हैं अगर आपकी स्किन बहुत ही ज्यादा एक्सेसिव ड्राय है तो और नॉर्मल है तो आप वीक में एक बर जरूर करें इसे आपकी डेट स्किन बहुत अच्छी तरीके से निकल जाएगी और स्किन अच्छे से सॉफ्ट और स्मूथ हो जाएगी इसे हमें विल्कुल स्क्रब की तरह यूज करना है बहुत ज्यादा हार्श नहीं होना है जेंटली स्क्रब करना है अपने नोज एरिया पे चीक एरिया पे स्पेशली में बहुत सारे लोग को देखती हो कि उनका चीक बहुत जाता है सर्दियों में जेंटली स्क्रब करें एक से दो मिनिट तक जादा नहीं जेंटली स्क्रब करें आपकी स्किन बहुत जादा गलो भी करेंगी और जितने भी ड्राय और डल पैचेस है और रिमूव भी हो जाएंगे एक से दो मिट तक करने के बाद आपको अपना फेस वाश कर लेना है और इस रेमेडी के बाद आपको किसी मॉस्चराइजर की भी जरूरत नहीं पड़ेगी आप मेरे स्किन में भी फरक देख सकते हैं अच्छे से स्किन मॉस्चराइज हो जाती है यह देखिए सर्दियों के लिए बहुत ही बड़ी रेमेडी है तो इसे ट्राइज जरूर करिएगा उमीद है यह DIY स्क्रब काम फेस पैक आपको जरूर पसंद आया होगा सर्दियों में कई बार ऐसा होता है, इसकिन बहुत जादा फट जाती है, बहुत जादा ड्राइज होती है और कितना भी आप मॉस्चराइजर यह क्रीम लगा लो वो सही नहीं होती है उस skin को जरुवत होती है इस scrub की once a week या twice a week आप इसे जरूर अप्लाए करें इसमें मैंने आमन डॉयल मिक्स किया है तो आपकी skin के dry flakes हटाने के साथ सत उन्हें यह नरिश और सब्सक्राइब करें इसको लगाने से आपकी skin हो जाएगी soft and supple और जो soothing effect हमें चाहिए होता है सर्दियों में कि मारे skin soft लगे dry नहीं लगे खिचे नहीं वह आपको मिलेगा तो इससे ट्राइज जरूर करेंगा गाई और अपना feedback मेंने साथ शेयर करिएगा पसंद आई है